हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल एसस्क्रो व्लॉक्स तो फ्रेंट्स देखिए आज हम फिर से आए हैं पिली कोटी और यह देखिए यहां पर ड्राइफ रूट्स तो फ्रेंट्स आपको पता ही है कितने अच्छे प्राइस में मिलते हैं मेरी पहली वीडियो जानेंगे और कुछ डाइट के बारे में जो आज कल जिम वाले बच्चे लेते हैं तो वह समभब देखेंगे फ्रेंट्स याप्ते थोड़ी सी दूप है तो पता नहीं कैसी कैप्चर हो रहा होगा तो चलिए फ्रेंट्स पात करते हैं इनसे और कुछ देखते हैं इनका शॉप और इनका नमबर होगा इसमें इस सारा नमबर जो प्रोवाइड में आपको कर रही हो आप इनसे बात करके अराम से सामान ले जा सकते हो चलिए फिर इनसे बात करते हैं और इनका कुछ अच्छा सा सामान आईए हम सबसे पहले हमारा 25 साल का पुड़ाना दुकान है और हमारे पास हर एक सौधा मिलता है ड्राइफूर से लेके मसाला जड़ी बुटी या लड़ू का समान जो भी खो जोगे हमारे पास सारे उपलब है तो आज आपको दिखा देते हैं जरी बुटी के लिए बहुत जगा दोरने परते हैं लेकिन हमारे पास आजी यह हमारे जो है केलसियम बढ़ जाता है करस्टोल बढ़ जाता है तो उसके लिए जो है हमारे पास देख लो यह पास है यह लसन है कस्मीरी लसन बूला जाता है इसको और इसमें जो है ज्यादा नहीं इसको दो सुबा जो है खाली पेट में दो ले लो और लेकर इससे बहुत फायदा ह होगा इसको क्या करना है इस तरह से तोर लेना है कि इसका जो है निकाल लेना है कि कि इसमें कलिया आता है एक कलिया को इसको जो है सुबक खाली पेट दो लेलो जादा नहीं दो लेलो इसको दो लेके और पानी पीलो और पानी पीने के बाद आधा घंटे के बाद फीक कुछ खाना इससे हमारे जो है हरे करोष्टो जो बढ़ा हुआ रहता है उसके लिए बहुत फायदा मनें और आए हम दिखा आप जानते होंगे या नहीं जानते होंगे यह है जटा मसी है यह जो है यह जटा मसी हमारे दिमागों के लिए बहुत फायदावन चीजह जैसा कि हमारे दिमाग में गर्मी होता है यह होता है इसको करना क्या है तेल में जो है दूबों के धूप में थोड़ा दिन के लिए छोड़ दीजिए उसके बाद सर में लगाई हमारा जो है बहुत अच्छी सा नीन दायेगा और बाल भी काला रहेगा और हमारे दिमाग बहुत अच्छी साथी और मन को इतना अनुभब लगंगा कि उसके बाद देखिए हमारे पास कोच का भीज है। ज़ो सारीरों के लिए बहुत माने। जो हमारे इंफेक्साशन होता है उसके लिए बहुत फायदेमन चीज होता है। तो हमारे शरीर में जैसा कि कहीं काम कर रहे हैं और हमारे शरीरों में बहुत थका बंसा रहा है इसको खाईए 15 दिन बहुत वेनिफिट आएगा आपका सरीर का दूसरा नमबर बात अब आजाईए जैसे कि हमारा मोटा पन और यह सब अगर पूछना भी है तो गूगल से भी पूछ लेना वह बता देगा साड़े चाहिए पीडेख सबसे बढ़ी विमारी हो रही है आजकल और हर कोई से पीछ चुटाना चाहता है दो उसके लिए क्या उसके लिए हमारे पास इसे च sano यह होता है इसका नाम है घ्रीन कॉफिड ईकर बिरीन कॉफिए इसका खाने का यह है इसको ले जाओ पॉडर बनाओ और पॉडर बनाके सुबह खाली फेट में इसको एक चमच ले लो और एक चमच लेने के बाद दो घंटा कम से कम खाना मत खाना यह भी आपको 15-20 दिन में आपका बेनिफिट देखा देगा और इसके अलाबा हमारे पास जो है अर्जुन का चाल भी मिल जाएगा यहां बजारों में जो है इसका गुद्दा मिलता है हमारे पास इसका चाल मिलेगा देखिए हमें चाल रखते हैं और इसके अगर बजारों में लेने जाओगे तो इसका जो है गुद्दा जो होता है ना वही लकणी मिलेगा ये असली चीज नहीं meleeगा लेकिन हमारे पा। हम बता देते हैं कि अज सबसे पहले आज डाइट चल रहा है आज हम वह अगार बनाे आपको दिखा रहे हैं सबसे बढ़ियां डाइट वह हमारे पास अगर बजारों में लेने जाओगे तो 1200 का डाइट बनेगा और हमारे पास सिरीफ 700 रुपय का डाइट बजार में तो 500-600 के मिल जाता है लेकिन जो चीज हम देंगे वह चीज 1200 का आएगा देखिए इसमें हम डालेंगे क्या क्या बजारों में लेने जाओगे 14-1600 किलो है यह हम डालें आ कि उसके तो हुआ तुके हमारे पेटों बहुत फायदयमन चीज होता है। उसके बाद डालेंगे यह देखे, खरभुजे सीज, उसके बाद डालेंगे हम सनखलावर सीज, उसके बाद डालेंगे हम पंपिंग सीज और यह तो जानते हैं यह भी केलसियम में काम आता है यह चीज आप लोग सभी जानते होंगे यह थोड़ा सा यह डालें ज्यादा ने अगर आप बोलोगे तो डालेंगे ने तो नहीं डालेंगे कि उसके बाद चर्वी घटाने के लिए जो है यह सिया सिट आता है देखूं यह भी थोड़ा सा ही डाला जाएगा इसमें अब जो है इसमें हम जो है ऐसा ऐसा चीज जा रहेंगे फ्लोवर कि बहुत अच्छी चीज आएगा यह देखिए यह सब को बजारों में जो है किरन बेरी करके बेशता है लेकिन यह असली है रेट सिरी इसको डालेगे उसके बाद आएगा यह मिक्स ड्राइब फूट ठीक है और असली किरन बेरी देख लिए एक बजारों में 2400 रुपया किलो है यह भी इसी में डालेंगे शिरीफ 700 में ही डालेंगे इसके बाद डालेंगे हम ब्लेक बैरी यह हमारे फून के बहुत अच्छी सर्विसिंग देता है अब यह सब को पचाने के लिए हम डालेंगे मुनक्का और अच्छी आजिए और इसको जो है हमारे केलसियों में जो अच्छी यह जो की बूलता है कि का अंजीर खाओ और जंजीर तूरों लेकिन जब तक हमारे सरीर में जानी नहीं रगत क्या तूरेंगे उसके लिए होता है यह देखो अंजीर अब यह हमारे बन गया डाइट का समय और इसको खाने के बाद आप 15 दिन खाओ 15 दिन के बाद जो है यह बोलोगे कि कहा हमने क्या चीज लाए इसको खाने का तरीका यह है सुवा जो है अपना मैं मिक्सी में डालो उसमें दूड डालो घोल के एक ग्लास पीलो इसको डालना है ज्यादा नहीं डालना है ज्यादा डालने से बोलो कि ज्यादा यह होगा सो नहीं इसको 60 ग्राम डालो 50 से 60 ग्राम रोज इसको लिया करो 15 दिन के सुवा और साम खाना खाने का बार ठीक है आप जो बोल रहे है ना देखिए इन भाई साब ने बोल रहा है कि कि इसको किस तरह से खाना है। देखो घगाइस पानी लो उसमें अगार चीनी दे दो और उसको पीओ तो मीठा लगेगा जब तक बेगर नहीं घोलोगे तो मीठा नहीं लगेगा तो आइसी खाने से कुछ ने है इसको घोल अगर दूद मिल जाता है तो यह एकदम शरीर को मजबुत बना देता है कि और इसको लेने के लिए हमारे पास आने पड़ेगा सदर बजार मिठाई पूल दीषजा जा आधा अग्या यहा हमारे फोटो अग्या आधर आर अधर हमारे दुकान में और हम आने के बाद फोटो लगा हुआ हरे छीज में इसलिए हम फोटो लगा है कि हमारे गराग कहीं तो रखते ही हैं लेकिन चाय में हम चीनी दूद कुछ-कुछ डालके हम लोग पीते हैं लेकिन आज एक ऐसा चाय पत्ती चाय मसाला हम बना के देने वाले इस मसाला को आप ले जाए एक बार यूज करिए आप बोलिए कब आप क्या है पर उस वाला भी बोलेगा कि कहां क्या आहें के ल हम चाय मसाला का दिखाता हो में चायाख हम ढालेंगे लों जैसके बात भार इस्का है बहुतुट बढ़िया चीजा होता है यूज को यूज के बाद नहीं थ थोड़ा सा हम बड़ी लाइची डालेंगे स्वाध में देखो यह जो है दालचीनी यह दालचीनी सिक्रेट दालचीनी होता है यह हम डालेगे इससे हमारे चाय में बहुत ज्यादा खुश्वु आ जाता है उसके बार डालेंगे थोड़ा सा काली मिरिश अब इसको स्वाधिष्ट बनाने के लिए थोड़ा इलाइची दालेंगे और क्या डालेंगे लाश्ट में यह देखो गुलाब का फूल कि खुश्वु के लिए यह जानते हो खस-खस होता है और थोड़ी से इसमें हम खसकर डालेंगे यह हमारा बनेगे चाय का मसाला ह इसमा बहुत कप चाय बहुत कब आगर ले के जाओ तो इसको पीश लोगे एकक चंबस देना है दो कप में एक पर इस में लेक्ट गर लेकर जाओ तो इसको पीस लो पीच के एक चमज देना है दो कप में एक चमज अब आपको कितना चाय पीना है वो आप फैसला करेंगेंगे हम लोग फी पिते हम लोग पिते हम लोग पीते यस alg खेसा पांच भर मार descriptive ऐसके इसदे जो है इससे क्या फायदा है अगर हमहारे सरदी काम काम बी है उसमें भी काम आता है, मना हमारे सरी के लिए भी बेनिफिट होता है इसमें, ठीक है, ये मात्र हमारे पास तीन सो को पाव आएगा, बारो सो रुपे किलो, इसको लेने के लिए दिल्ली, सदर्वाजार, मिठाईपूल, आने परेगा नेर तीसाजार ये, हमारे ये दुकान का ये हमारे दुकान का बोट है, आये हमारे पास बढ़ियां से बढ़ियां किसमिस भी मिलते हैं, ये हमारे पास देखलो ये किसमिस आएगा, ये आएगा सिरिफ 200 रुपेया का, ये जो है नासिक वाला किसमिस होता है, 180 रुपेया किलो, अगर हमारे पास गंधारी अगर किसम किस लेते हो यह दखू यह सबसे बढ़ियां किस्मिस होता है और गंधारी का नियम क्या है कि कि इसमें चिप्चिपाहट नहीं आएगा एकडम डिड़ाए माल होता है और हमारे पास जो है जैसे कि छुआरे भी मिल जाता है 180 रूपिया किलो यह 150 का किलो है यह 200 का किलो है छुआरे भी ले जाओ स्वाइर हमारे पास बहुत अच्छी आएगा और और बदाम में आज सबसें देखलो यह यहां देशी गुरबंदी बदाम का सी बेशता है वो भी बदाम मेरे पास है यह दखी इसमें क्या गून है इसमें गून एक चीज है कि एक तो यह मीठा तो मीठा है यह लेकिन उपर से क्या है इसमें तेल भी होता है इसमें जो है तेल भी होता है है ना इसमें तेल भी होता है बदाम भी मेरे पास कहीं भी लेने जाओ 700 सारे 700 रुपया किलो है मेरे पास सिरीफ 600 रुपया किलो है उसके बाद जो है हमारे पास अक्रोट आएगा काग जी अक्रोट यह देखिए हैं यह हमारे पास काग जी अक्रोट आएगा जो की मनें सब्सक्राइब काग जी अक्रोट मिलेगा हमारा पास है और इसमें खासियत यह चीज है इसमें भी तेल बहुत होता है हम थोड़ा ज्यादा दबा दिया इसलिए ज्यादा यह हो गया है तेल का भी मात्रा बहुत है यह हमारे पास 500 रुपया किलो यह बड़ी बाली छोरा है यह हमारे पास 500 रुपया किलो आएगा बजारों में लेने जाओगे सारे 300-400 रुपया किलो है दाम में बेफिकर होके ले जाओ हमारे पास क्वालिटी और रियाइती दाम मिलेगा आपको उसके बाद देखो इधर आ जाईए हम काजू भी काजू भी है मेरे पास 500 रुपया किलो है लेकिन इसको खाने यह मने ऐसी खाने के लिए ने जैसा होटल वेगरा में जाता है ना उसके लिए होता है अच्छा उससे थोरा सा बेतरिंग लेलो यह हमारे पास 600 रुपया का काजू आएगा मस्त काजू है और जो पैकेट में आता है ज सिरिफ 700 रुपया किलो आएगा अगर अक्रोट लेना है तो अक्रोट भी मेरे पास गिरी अक्रोट है यह 700 रुपया का किलो है अगर चिल्ली अक्रोट लेना है तो यह दुकानों में कम से कम 1400 रुपया करेट है हमारे पास सिरिफ मात्र 1000 रुपय करेट है अगर पीस्ता लेन वाइसाब इसको खा के थोड़ा बताना यह होता है और श्टेलिया कर अकरोट यह आपको मने नोस मने इसी दुकानों बलेने यागो 1200 रुपया लगेगा लेकिन इसमें उतना स्वाद नहीं है जितना स्वाद इसमें आता है यह 1400 रुपया किलो है इरानी पीस्ता कहीं भी नेक सबकूछा मेरा व्हाद करके लगाया Хीonderी और हमारे पास जो है अगर माने जैसा लड़व गरक समान लेना है तो लड़व गर्ण होता है हमारे पास गौंदि वेगरक कमर से पुछ मिलता है हमारेह जो है आछ देख़े यह्यहे मेरा है इसमें आपको जरी बुटी भी उपलब्द है देख लिजी हर एक चीज आप जैसा जरी बुटी खोजोगे मेरे पास मिल जाएगा इसके लेने के लिए आपको इस जगह आने परेगा यह दिल्ली सदरवजार मिठाई पूल है पुना डिराइफुट के नाम से मालूम है और नेर तीसा जारी परेगा आप आजाएए अगर घर में ओनलाइन भी मंगवाना है तो ओनलाइन भी मिल जाएगा कोडियर चार्ज आपका लगेगा हर एक चीज आप जहां बोलोगों वहां पहुचा देगा और इस वीडियो को देखके लाइक जरूर करना जो कि हमारा सस्काइबर बढ़े है आप खाक है यह जरूर आप बताना कि कैसा जराइफूट है और हमारे इस डराइफूट का इस ब्रेकफास्ट का आप सेर जरूर करना